नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। आज हम एक बहुत ही दिलचस्प और महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करेंगे, राजपूतों की उत्पत्ति के 20 बिंदु। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। एक प्राचीन उत्पत्ति। राजपूतों की उत्पत्ति का इतिहास बहुत पुराना है, जो प्राचीन भारत के क्षत्रिय जाति से जुड़ा हुआ है। टू वैदिक काल। वैदिक काल में क्षत्रिय समाज के लोग युद्ध और शाही कर्तव्यों का पालन करते थे, जिनसे राजपूतों का वंश विकसित हुआ। थ्री महाभारत काल। महाभारत में भी क्षत्रिय कुलों की कहानी मिलती है, जिनसे राजपूतों के पूर्वजों का संबंध माना जाता है। चार मौर्य वंश। मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद राजपूतों ने कई स्वतंत्र राज्यों की स्थापना की और अपने प्रभाव को बढ़ाया। पांच मौर्य काल के बाद। मौर्य साम्राज्य के बाद राजपूतों ने राजस्थान और मध्य भारत में प्रमुख शक्तियों के रूप में उभरना शुरू किया। सिक्स गुप्त काल। गुप्त साम्राज्य के दौरान भी राजपूतों की उपस्थिति दर्ज की गई, जब वे सैन्य और शाही भूमिकाओं में सक्रिय थे। सात राजपूत कुलों का उदय। सातवीं और आठवीं सदी में विभिन्न राजपूत कुलों का उदय हुआ, जैसे चौहान, प्रतिहार और गहड़वाल। आठ मध्यकाल। मध्यकाल में राजपूतों ने अपने क्षेत्रों को विस्तारित किया और अपनी शक्ति को स्थापित किया, जो भारतीय इतिहास में महत्वपूर्ण मोड़ था। नौ चालुक्य प्रभाव। चालुक्यों का भी राजपूतों पर प्रभाव था, जिन्होंने राजस्थान और मध्य भारत में कई क्षेत्रीय गुटों का निर्माण किया। दस दिल्ली सुल्तान। दिल्ली मुगल काल। मुगलों के आगमन के बाद राजपूतों ने साम्राज्य की सामरिक और प्रशासनिक भूमिका में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। चार राजपूत शासक संबंध। राजपूतों ने कई बार मुगलों से संधि की, परंतु अपनी स्वायत्तता और सांस्कृतिक पहचान को भी बनाए रखा। तेरह सांस्कृतिक योगदान। राजपूतों ने भारतीय कला, वास्तुकला और साहित्य में महत्वपूर्ण योगदान दिया, जिनमें किलों और महलों का निर्माण शामिल है। चौदह वीरता और आचार संहिता। राजपूतों की वीरता, आचार संहिता और आदर्श जीवन शैली उन्हें भारतीय समाज में विशिष्ट बनाती है। पंद्रह क्षेत्रीय साम्राज्य। राजपूतों ने विभिन्न क्षेत्रीय साम्राज्यों की स्थापना की, जैसे मेवाड़, मारवाड़ और बूंदी। सिक्सटीन राजपूत प्रतिरोध। राजपूतों ने कई विदेशी आक्रमणकारियों के खिलाफ वीरता से प्रतिरोध किया और अपने क्षेत्रीय अधिकारों की रक्षा की। सत्रह अवनति और विरासत। समय के साथ राजपूत साम्राज्यों का पतन हुआ, लेकिन उनकी विरासत और सांस्कृतिक योगदान आज भी भारतीय समाज में महत्वपूर्ण है।
अठारह। आधुनिक मान्यता। आज भी राजपूतों को भारतीय इतिहास और संस्कृति में एक महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है और उनकी वीरता की कहानियां प्रसिद्ध हैं। उन्नीस। साहित्यिक संदर्भ। राजपूतों के बारे में कई ऐतिहासिक और साहित्यिक ग्रंथों में वर्णन मिलता है, जो उनकी महत्वता को दर्शाते हैं। बीस। सांस्कृतिक प्रभाव। राजपूतों का भारतीय सांस्कृतिक परिदृश्य पर गहरा प्रभाव रहा है, जिसे उनकी परंपराओं, उत्सवों और आदर्शों के माध्यम से देखा जा सकता है। दोस्तों, आज हमने राजपूतों की उत्पत्ति और उनके ऐतिहासिक महत्व पर विस्तार से चर्चा की। हमें उम्मीद है कि आपको यह जानकारी उपयोगी लगी होगी। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने विचार कमेंट्स में साझा करें। आने वाले वीडियो में हम और भी रोचक विषयों पर चर्चा करेंगे। धन्यवाद और जुड़े रहें हमारे साथ। फिर मिलेंगे। नमस्कार।